हेलो स्टूडेंट्स, हिस्ट्री 24 Udaipur में आप सभी का स्वागत है। आज हम प्रोफेसर नाइट के द्वारा प्रतिपादित लाभ का अनिश्चितता सिद्धांत पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लाभ का अनिश्चितता सिद्धांत प्रोफेसर नाइट, ठीक है, जो अमेरिका के हैं, एफ एच नाइट, इनके द्वारा 1940 में प्रतिपादित किया गया था। ठीक है, लाभ का जो अनिश्चितता सिद्धांत है प्रोफेसर एफ एच नाइट, ठीक है, अमेरिकन अर्थशास्त्री हैं, उनके द्वारा प्रतिपादित किया गया था। और पिछले वीडियो में हमने प्रोफेसर होले का जो सिद्धांत पढ़ा था, उस सिद्धांत पर ये सुधार है, क्योंकि प्रोफेसर होले कहते हैं कि अर्थव्यवस्था में जो लाभ होता है, एक उद्यमी को जो लाभ मिलता है वो जोखिम उठाने के बदले मिलता है। लेकिन प्रोफेसर नाइट क्या कहते हैं कि प्रोफेसर होले ने जो जोखिम का स्पष्ट नहीं किया है। ठीक है, प्रोफेसर नाइट क्या कहते हैं कि जोखिमें जो होती है वो दो प्रकार की होती है। ठीक है, और जो व्यवसाय में अनिश्चितता वाली जोखिमें होती हैं उसी के बदले में लाभ मिलता है। ठीक है, तो इस विश्लेषण हम लाभ का जो अनिश्चितता सिद्धांत है उसके बारे में पढ़ेंगे। अब प्रोफेसर नाइट क्या कहते हैं कि लाभ अनिश्चितता वहन करने का पुरस्कार है। मतलब एक व्यवसायी, एक उद्यमी, एक साहसी व्यवसाय में क्या करता है, अनिश्चितता को वहन करता है और उस अनिश्चितता उठाने के बदले उसको क्या मिलता है, पुरस्कार के रूप में लाभ मिलता है। ठीक है, प्रो-, प्रोफेसर नाइट क्या कहते हैं कि एक व्यवसायी व्यवसाय में जोखिम उठाता है, और जोखिम कौन सी, जिसमें अनिश्चितता का गुण होता है और इसी के कारण उसको लाभ मिलता है। तो प्रोफेसर नाइट अब यहाँ पे जोखिमों को दो भागों में विभाजित करते हैं। ठीक है, तो वो बताते हैं कि जोखिमें दो प्रकार की हो सकती हैं। पहली है बीमा अयोग्य जोखिमें, मतलब ऐसी जोखिमें जिनका बीमा नहीं कराया जा सकता है। ठीक है, जिन जोखिमों का पहले से कोई पूर्वानुमान नहीं लगा सकते हैं कि क्या होगा। ठीक है, तो ऐसी जोखिमों को प्रोफेसर नाइट क्या कहते हैं, बीमा अयोग्य जोखिमें। ठीक है, और ये जो जोखिमें हैं वो कई प्रकार की होती हैं, इनके बारे में डिटेल में हम आगे पढ़ेंगे अभी। ठीक है, तो पहली कौन सी प्रकार की हो गई, बीमा अयोग्य जोखिमें। ठीक है, ऐसी जोखिमें जिनका बीमा नहीं कराया जा सकता है। और दूसरा होती है बीमा योग्य जोखिमें। ठीक है, ऐसी जोखिमें जिनका बीमा करा सकते हैं। ठीक है, जिनका बीमा कराया जा सकता है उनको हम क्या कहते हैं, बीमा योग्य जोखिमें। ठीक है, और इन जोखिमों का एक उद्यमी साहसी पहले से अनुमान लगा सकता है, पूर्वानुमान लगा सकता है।
तो जोखिम कहते हैं कि ये ऐसी जोखिमें होती हैं, बीमा योग्य जोखिमें, जिनका एक उत्पादक साहसी पहले से अनुमान लगा सकता है, और जब पहले से अनुमान लगा सकता है तो ऐसी स्थिति में उसमें कोई अनिश्चितता नहीं होती है। ठीक है, जैसे कहें कि चोरी है, आग है, दुर्घटना है। ठीक है, तो ये ऐसी स्थितियाँ हैं जिनका पहले से पूर्वानुमान संभव होता है। ठीक है, और पूर्वानुमान संभव होता है तो ऐसी स्थिति में उत्पादक इन से बचने के लिए क्या करता है, इनका बीमा करा लेता है। और बीमा कर लेते हैं तो बीमा कराने के लिए उसको बीमा की जो प्रीमियम राशि भरनी पड़ती है, तो उससे उत्पादक क्या करता है, वस्तु की उत्पादन लागत में जोड़ लेता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इन जोखिमों में कोई अनिश्चितता नहीं होती है। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में इन जोखिमों के बदले में उत्पादक को कोई लाभ की प्राप्ति नहीं होती है। लाभ की प्राप्ति किन से होती है? उन जोखिमों से जिनका बीमा नहीं कराया जा सकता है। ठीक है, तो अब प्रोफेसर नाइट बताते हैं कि प्रमुख बीमा अयोग्य जोखिमें कौन-कौन सी हो सकती हैं। ठीक है, ऐसी कौन-कौन सी जोखिमें हैं जिनका बीमा नहीं करा सकते हैं। तो सबसे पहला है साधनों की कमी। ठीक है, किसी कारणवश अगर अर्थव्यवस्था में उत्पादन के साधनों की कमी हो जाती है तो उत्पादन के साधनों की कमी होने से क्या होगा, वस्तुओं का जो उत्पादन है वो बढ़ाना संभव नहीं होता है। तो ऐसी स्थिति में उत्पादकों के जो लाभ होंगे वो क्या होंगे, कम हो जाएँगे। ठीक है, तो साधनों की जो कमी है उसका न तो पूर्वानुमान लगाया जा सकता है और न ही इनका बीमा कराया जा सकता है। फिर उत्पादन की तकनीक संबंधी जोखिम हो सकती है। ठीक है, कि किसी व्यवसाय में उत्पादन की अगर कोई नई तकनीक आ जाती है या नई तकनीक को अगर नहीं अपनाया जाता है या फिर अपनाया जाता है तो ऐसी स्थिति में वो तकनीक क्या करती है, लाभ प्रदान कर सकती है। ठीक है, अगर कोई व्यवसायी उत्पादन की नई तकनीक को नहीं अपनाता है तो उसकी उत्पादन की लागत क्या हो जाती है, बढ़ जाएगी। ठीक है, और उत्पादन की लागत बढ़ने से उसके लाभ की मात्रा क्या हो जाती है, कम। लेकिन कोई व्यवसायी अगर व्यवसाय में नई तकनीक आ जाती है और उसे अपना लेता है तो ऐसी स्थिति में उसको क्या होता है, लाभ की प्राप्ति होती है। तो इनका बीमा नहीं कराया जा सकता है। फिर वो एक हो सकती है प्रतियोगी फर्म से जोखिम। तो कोई व्यवसायी उत्पादक उत्पादन कर रहा है और उसके जैसी वस्तु बनाने वाला कोई दूसरा उत्पादक भी है, और जब उसको उसके साथ में कंपटीशन करना पड़ता है, प्रतिस्पर्धा करनी पड़ती है, तो प्रतिस्पर्धा से उसको लाभ भी हो सकता है और हानि भी हो सकती है, ठीक है? तो इनका भी बीमा नहीं कराया जा सकता है। फिर नेक्स्ट स्थिति है व्यापार चक्र की। अर्थव्यवस्था में समय समय पर जो व्यापार चक्र तेजी और मंदी की स्थिति आती है तो तेजी और मंदी की जो स्थिति है उसका पूर्वानुमान लगाना एक तरह से कठिन कार्य होता है। और ऐसी स्थिति में जब व्यवसाय में उत्पादकों के पास में माल होता है और उसका स्टॉक पड़ा रहता है, ठीक है, और कीमतें अगर बढ़ जाती है तो ऐसी स्थिति में उसकी लाभ क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। तो व्यापार चक्र की जो स्थिति है उसका पूर्वानुमान लगाना भी क्या होता है, कठिन होता है कि एक उत्पादक द्वारा जो वस्तुएँ उत्पादित की गई है भविष्य में उसकी बिक्री कितनी होगी, उसके द्वारा उत्पादित वस्तु की मांग कितनी होगी, ज़्यादा होगी या कम होगी, ठीक है, उसका अनुमान नहीं लगाया जा सकता है। सेम ऐसा कैसा मांग के बारे में पूर्वानुमान कि उत्पादक जिस वस्तु को बना रहा है, ठीक है, भविष्य में उसके द्वारा उत्पादित वस्तु की मांग कितनी होगी, ज़्यादा होगी या कम होगी, इनका अनुमान लगाना कठिन होता है। फिर उपभोक्ताओं की फैशन या रुचि जो होती है, अगर उनमें परिवर्तन हो जाता है तो उनमें परिवर्तन होने से भी लाभ की जो मात्रा होती है वो प्रभावित होती है। और फिर सरकारी नियम कि सरकार द्वारा किसी वस्तु का उत्पादन करने के लिए विभिन्न नियम बना दिए जाते हैं या वस्तु की जो कीमत है वो अगर सरकार निर्धारित कर देती है तो ऐसी स्थिति में लाभ की मात्रा क्या होती है, प्रभावित होती है। तो प्रोफेसर नाइट कहते हैं कि ये उपरोक्त विभिन्न प्रकार की बीमा अयोग्य जोखिमें हैं, इनका बीमा नहीं कराया जा सकता है, ठीक है। और एक साहसी क्या करता है, इन जोखिमों को व्यवसाय में उठाता है और इसी के बदले में उसको क्या मिलता है, लाभ मिलता है। क्यों? क्योंकि ये सारी जोखिम एक तरह से क्या होती है, अनिश्चित होती है, ठीक है। तो प्रोफेसर नाइट के अनुसार साहसी को बीमा योग्य जोखिम उठाने के बदले में लाभ मिलता है। और क्यों मिलता है? क्योंकि ये सभी जो बीमा अयोग्य जोखिम वो क्या होती हैं, अनिश्चित होती है, ठीक है। और प्रोफेसर नाइट नाइट कहते हैं कि लाभ कितना होगा, ठीक है, यह अनिश्चितता की मात्रा पर निर्भर करता है। जिस व्यवसाय में अनिश्चितता ज़्यादा होगी उसमें लाभ ज़्यादा होगा, और जहाँ पर अनिश्चितता की मात्रा कम होती है वहाँ पर लाभ भी कम होगा, ठीक है। तो प्रोफेसर नाइट क्या कहते हैं, सारांश रूप में हम कह सकते हैं कि किसी व्यवसायी को व्यवसाय में जो लाभ मिलता है वो उस व्यवसाय की अनिश्चितता के कारण होता है, ठीक है। एक व्यवसायी व्यवसाय में क्या करता है, अनिश्चितता को उठाता है, एक साहसी अनिश्चितता उठाता है और उसी के बदले में उसको लाभ की प्राप्ति होती है। तो ये प्रोफेसर नाइट का लाभ का अनिश्चितता सिद्धांत है। अब हम देखते हैं इसकी कौन-कौन सी आलोचनाएँ हैं। तो सबसे पहले आलोचना है कि इस सिद्धांत में अन्य कारणों की उपेक्षा की गई है, ठीक है। इसमें क्या बताया गया है कि एक व्यवसाय क्या करता है, व्यवसाय में अनिश्चितता उठाता है, जोखिम उठाता है, लेकिन जो अन्य कार्य करता है, जैसे कि वो नए नए परिवर्तन होते हैं, नए आविष्कार होते हैं, नई तकनीकें उसको अपनाता है, जो व्यवसाय का प्रबंध है वो कार्य कुशल रूप से करता है, तो अन्य कार्य भी होते हैं जो लाभ को प्रभावित करते हैं, लेकिन इस सिद्धांत में केवल एक ही तत्व अनिश्चितता के बारे में बताया गया है। दूसरा है अनिश्चितता मापने की कोई विधि नहीं है, ठीक है। हमारा ये जो सिद्धांत वो क्या कहता है कि किसी भी व्यवसाय में अनिश्चितता की मात्रा जितनी ज़्यादा होती है लाभ उतना ही ज़्यादा होगा। मतलब लाभ किसके ऊपर निर्भर करता है, अनिश्चितता की मात्रा। लेकिन किसी व्यवसाय में अनिश्चितता की मात्रा कितनी है, ठीक है, उसको मापना एक तरह से क्या है, कोई विधि नहीं उसको मापने की। और फिर हमारा है कि जो अर्थशास्त्री वो कहते हैं कि केवल अनिश्चितता उठाना ही साहसी का कार्य नहीं है, ठीक है। एक साहसी व्यवसाय में अनिश्चितता उठाता है, उसके बदले में उसके लाभ मिलता है, प्रोफेसर नाइट ऐसा कहते हैं, ठीक है। लेकिन आलोचक अर्थशास्त्री कहते हैं कि एक व्यवसायी केवल व्यवसाय में अनिश्चितता ही नहीं उठाता है, साहसी के बहुत सारे अन्य कार्य भी होते हैं। और फिर चौथी स्थिति हमारी ये चौथी आलोचना है कि वास्तविक जीवन में आंकड़ों के आधार पर हम सिद्ध नहीं कर सकते हैं, ठीक है, कि जैसा प्रोफेसर नाइट कहते हैं कि व्यवसाय में अनिश्चितता उठाने के बदले लाभ मिलता है, तो इस बात को हम जो सांख्यिकी आंकड़े होते हैं उन आंकड़ों के द्वारा इस बात को हम सिद्ध नहीं कर सकते हैं कि व्यवसायी ने अनिश्चितता कितनी उठाई है, उसको संख्यात्मक माप एक तरह से क्या होता है, कठिन, ठीक है। तो ये प्रोफेसर नाइट का लाभ का सिद्धांत है।